नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. मैं arvind Kushwaha आप लोगों को अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आज जिस प्लांट्स के बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूं, देखिए यह MorPankhi का पौधा है। इसे हम कटिंग के द्वारा कैसे प्लांट्स को ग्रो करना है एवं बीज के द्वारा, इसके बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में care tips बताऊंगा कि इस प्लांट्स को कटिंग से कैसे ग्रो करना है।
ऐसे तो इस प्लांट्स को कटिंग से ग्रो करने का बरसात का मौसम अच्छा है, लेकिन आप विंटर के सीजन में भी बहुत सारे प्लांट्स का कटिंग लगा सकते हैं, जिसमें से यह MorPankhi का पौधा है। इसे आप, आप कटिंग से आराम से नवंबर से लेकर आप जनवरी फरवरी तक इस प्लांट्स को कटिंग से आप लगा सकते हैं विंटर के सीजन में।
इसे आप कटिंग एवं बीज के द्वारा आसानी से गमले में लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इस प्लांट्स का देखभाल करना बेहद ही आसान है। इसे आप प्रॉपर सनलाइट में नहीं रखें। इसे एक से डेढ़ घंटे की सनलाइट जहां पड़ती है या कम रोशनी पड़ती है, आप इस प्लांट्स को रखिए और प्रत्येक दिन पानी दीजिए और तीन महीने के अंतराल में एक बार गाय से बना गोबर का खाद या वर्मी कंपोस्ट खाद दीजिए। ये प्लांट्स अच्छे से ग्रो करेंगे। इस पौधे को आप इंडोर आउटडोर कहीं भी रख सकते हैं या घर में सजावट के रूप में काम आता है। इस पौधे को घर में लगाना बेहद ही शुभ माना जाता है क्योंकि हमारे नकारात्मक ऊर्जा को सकारात्मक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। इसे हम बीज के द्वारा भी लगाते हैं। देखिए इस प्लांट्स में कितने छोटे-छोटे बीज हैं। इन बीज को गमले में लगाइए, आसानी से लगेंगे।
तोड़कर सुखाकर
उसके बाद इसे कटिंग हमने देखिए तीन से चार इंची कटिंग कर ली है। उसके बाद एलोवेरा के टुकड़े में उसको अच्छी तरह से लगाकर हम मट्टी में लगाएंगे, जिससे मेरा प्लांट्स अच्छे से ग्रो कर जाएगा। ये एलोवेरा के प्लांट्स के छोटे टुकड़े को काट कर हमने मट्टी में लगाया, वो भी दोमट मिट्टी या काली मिट्टी, आप जिस मिट्टी में भी लगाइए, या प्लांट्स अच्छे से ग्रो करेगा और बहुत कम समय में यह आसानी से लग जाएगा। उसके बाद आप पानी डालकर इसे शेडी एरिया में रख दें जहां सूरज की रोशनी नाम मात्र का पड़ती हो इस प्लांट्स को। इस पौधे में रूट डेवलप होने में पंद्रह दिन लगता है। देखिए पंद्रह दिन के अंतराल के बाद इस पौधे में कितने सुंदर जड़ आपको साफ दिखाई दे रहे हैं। हम गमले में जो कटिंग के द्वारा लगाया था उसमें जड़ पंद्रह दिन के बाद अच्छी तरह से आ गए हैं, वो भी बहुत अच्छे से यह प्लांट्स लग के तैयार हो गया है। देखिए आपको साफ दिखाई दे रहा है कि इसमें रूट्स कितनी निकली हुई है। तो आप इसी तरह कटिंग से अपने घर में आसानी से MorPankhi के पौधे को लगाइए और पंद्रह दिन के बाद देखिए कितने सुंदर रूट्स एवं प्लांट्स आपको तैयार हो गए हैं, हरे भरे नजर आ रहे हैं यह प्लांट्स। इस पौधे को फिर आप बड़े गमले में लगा दीजिए और दो दिन तक शेडी एरिया में रखिए। उसके बाद इसे प्रॉपर सनलाइट में रख दीजिए। यह प्लांट्स अच्छे से लगेगा और ग्रो करेगा।
इस पौधे को ग्रो करने के लिए आंशिक सूर्य की रोशनी पड़ की ज़रूरत पड़ती है। इसे आप इंडोर के रूप में भी रख सकते हैं, आउटडोर के रूप में भी रख सकते हैं। ज़्यादातर घरों में इसे इंडोर प्लांट्स के रूप में रखा जाता है क्योंकि हमारे घर के नकारात्मक ऊर्जा को सकारात्मक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, इसलिए ज़्यादातर घरों में इसे इंडोर के रूप में रखना बेस्ट माना गया है। इसे आप एक से दो घंटे का धूप दीजिए और सीधी धूप से बचाइए इस प्लांट्स को, और प्रत्येक दिन इस प्लांट्स को आप पानी दीजिए। और बरसात के सीजन में इसे आप शेडी एरिया में रखिए, आपके प्लांट्स अच्छे से ग्रो करेंगे। और जाड़े के मौसम में इसे आप प्रॉपर सनलाइट में रख दीजिए क्योंकि पाला मारने की समस्या इस प्लांट्स को लगती है और प्लांट्स आपके पत्ती पीली होकर मुरझाने लगती है जाड़े के मौसम में। इसलिए जाड़े के मौसम में इसे आप प्रॉपर सनलाइट में प्लांट्स को रख दीजिए, प्लांट्स आपका अच्छे से ग्रो करेगा। इस पौधे को आप जिस भी गमले में लगा रहे हैं तो गमले का ड्रेनिंग वो अच्छी तरह से क्लियर होना चाहिए, नहीं तो अगर जल जमाव की समस्या उत्पन्न हो जाएगी तो आपकी प्लांट्स के जड़ सड़ने लगी और प्लांट्स की पत्ती पीली मुरझा होकर ख़राब होने लगेगी। इसलिए आप जिस गमले में भी लगाएं उसका ड्रेनिंग होल अच्छी तरह से क्लियर होना चाहिए और ओवर वाटरिंग इस प्लांट्स को नहीं करें। इसकी मिट्टी जब सूख जाए तब इसमें पानी डालिए, नहीं
जाड़े के मौसम में दो से तीन दिन के अंतराल में इस प्लांट्स को पानी दीजिए और गर्मी के मौसम में प्रत्येक दिन पानी दीजिए, यह प्लांट्स अच्छे से ग्रो करेगा।
इस पौधे को आप दो से तीन महीने के अंतराल में गाय से बना गोबर का खाद दीजिए और वर्मी कंपोस्ट खाद दीजिए। 200 ग्राम प्लांट्स अच्छे से ग्रो करेंगे एवं हरे भरे रहेंगे। इस पौधे को गर्मी में खासकर केयर करने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि गर्मी के मौसम में तेज धूप के कारण पत्तियां इसकी झुलसने लगती है। इसलिए आप इसे आंशिक जहां सनलाइट पड़े तो गर्मी के मौसम में इस प्लांट्स को रखिए, प्लांट्स आपके हरे भरे रहेंगे।
मेरे बताए हुए care tips को अपनाइए और, और कटिंग से मोर पंखी के पौधे को गमले में आप आसानी से लगाइए। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करें और अपने MorPankhi के पौधे को कटिंग से आप इसी तरह से लगाइए, अच्छे से लगेंगे और बहुत जल्दी हरे भरे घने रहेंगे।
इस पौधे को आप बीज के द्वारा कटिंग के द्वारा गमले में आसानी से उगा सकते हैं। इस प्लांट्स का केयर करना बेहद ही आसान है और आप इसे आप गमले में लगाकर मेरे बताए हुए care tips को अपनाइए और अपने MorPankhi के पौधे को इसी तरह हरा भरा रखिए। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए तो किसी टॉपिक के साथ, नए किसी प्लांट्स की जानकारी के साथ। Bye bye, tata.